विल्कम तो मैं ख्लास चैनल इस कुस्तिन को मैं स्वाल कर रही हूं इसमें मेरे पास क्या है यहां पर 3x है यहां पर कोई साय नहीं और प्रकेट में x-2y-2z है किया किया है यहां पर कोई साय नहीं है तो 3x के साथ mailipyला है. तो x square आजाएं because जब variable multiply होते हैं अगर same variable हो तो उनकी power add हो जाती है यहाँ पर कोई power नहीं होए नहीं होए नहीं होए नहीं 1 1 add होके 2 आजाएगी और हम multiply करते हैं sin भी multiply होते हैं plus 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 अब 3x को 2s multiply करेंगे sin plus minus minus आजाएगा 3 into 2 6 आजाएगा और x को y के साथ multiply करवाएंगे तो x y आजाएगा अभी तर power add नहीं होगी because यह x से y है दोनों same variable नहीं है यहाँ तो दोनों variable same थे ना तो इसलिम की power add होगी यहाँ पर x और यहाँ पर y है variable same नहीं है तो इसलिए हमारे पास x y आजाएगा और यहाँ पर plus minus क्या आजाएगा minus आजाएगा 3 को जब 2 से multiply करेंगे तो क्या आजाएगा 6 आजाएगा और x को z के साथ करवाएंगे तो x z आजाएगा अगें देख लो 3x को x से करवाए 3x को y आजाएगा और plus minus minus 3x को 2y से करवाएगा तो 6xy आ गया प्लस माइनस माइनस 3x को 2z से कराया तो 6xz आ गया अगें देख लो कि जब हम multiply करते हैं तो variable अगर same होंगे तो उनकी power add हो जी नी 101 power add हो के 2 आ गयी 3x2 को तो 6 करवा दिया x और y different variable ते तो xy आ गया प्लस माइनस 3x2 को multiply कर वाए तो 6 आ गया x or z को multiply कर रहा तो xz आ गया मैंने बहुत सारी वीडियो से बनाई नी है different questions लिए में हैं अब मेरे चैनल की playlist को visit कर सकते हैं polynomial or algebraic expression के नेम से playlist होगी वाँपर और polynomials मैने जिन में जारा सा ही तो लिए में हैं उनको multiply करना सिका हैं आप चेकर सुटी वीडियो चे लगए तो लाइक करें चैनल को subscribe